चालू रेस में घोड़े बदले नहीं जाते, ये सेंटेंस अगर कोई Rahul Gandhi को बोल देता तो इनके दिमाग में भी आता। यूपी जैसे स्टेट में महामंत्री बनकर इनको जो अंदर डाला गया, ये पॉलिटिकल मिसफायर होता है। ये सब एक्सपीरियंस है और एक्सपीरियंस में ही पार्टी अभी और एक्सपीरियंस से पसार हो रही है।
ये गुब्बारा 23 बना रहे हैं, इनके पास कितना ताकत है, कितना दम है, सब जानते हैं।
देखिए, Congress जब तक चंपुओं और चाटुकारों के चुहलबाजी से बाहर नहीं निकलेगी तब तक उसका यही हाल होगा।
नमस्कार, मैं हूं सुमित अवस्थी और India Chahta Hai में आप सबका तहे दिल से स्वागत है। Congress आज अपने वजूद के सबसे खतरनाक मोड़ पर आकर खड़ी हो गई है। पार्टी का एक गुट नेहरू गांधी परिवार से कह रहा है कि गद्दी छोड़ो, तो दूसरा गुट पूछ रहा है कि नेहरू गांधी परिवार नहीं तो फिर कौन? इस कौन पर फिलहाल सब मौन है। सब नेहरू गांधी परिवार को तो निशाना साध रहे हैं, लेकिन जिम्मेदारी लेने के लिए कोई का नाम आगे नहीं आ रहा है। आखिरकार परिवार के नेतृत्व पर हर कोई इतना मुखर है, आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है? क्या गांधी परिवार पूरी तरीके से नाकाम साबित हुआ है, या गांधी परिवार का कोई तोड़ Congress Party के पास है नहीं, या फिर नरेंद्र मोदी का बढ़ता प्रभाव ऐसा है कि कोई भी उनसे टक्कर लेने की हिम्मत नहीं कर पा रहा है? इन सब के बीच आज आपको बता दें एक बड़ी खबर आई है। कल G23 की महत्वपूर्ण बैठक हुई थी। आज इसी बागी गुट G23 खेमे की मान मनोबल की कोशिश तेज हो गई है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जो कि हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, थोड़ी देर पहले कपिल सिब्बल के साथ गुलाम नबी आजाद के घर पर पहुंचे हैं। गुलाम नबी आजाद और कपिल सिब्बल G23 gang के सबसे बड़े चेहरे हैं। तीनों नेताओं के बीच इस वक्त बैठक चल रही है। इससे पहले हुड्डा ने आज सुबह Rahul Gandhi से मुलाकात की थी। भूपेंद्र सिंह हुड्डा वो चेहरे हैं जो गांधी परिवार के भी करीबी हैं और G23 में भी उनका नाम गिना जाता है। राहुल से मुलाकात के बाद हुड्डा ने अब गुलाम नबी से मुलाकात की है। यानी भूपेंद्र सिंह हुड्डा पहले कल की बैठक में गए, फिर आज सुबह Rahul Gandhi को ब्रीफ किया और Rahul Gandhi से मिलने के बाद वो अब गुलाम नबी और कपिल सिब्बल से मुलाकात कर रहे हैं। क्या G23 के इस ग्रुप से मान मनोबल की कोशिश गांधी परिवार कर रहा है?
और अब ये मुलाकात बता रही है कि Congress में छिड़ी जंग को खत्म करने की एक और कोशिश चल रही है। लेकिन सवाल यह है कि Congress में नेहरू गांधी परिवार के खिलाफ सुलग रही नाराजगी किसी एक सदस्य के खिलाफ है या पूरे के पूरे गांधी नेहरू परिवार के खिलाफ। हमारा आज का सवाल इसी से जुड़ा हुआ है। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि Congress का ये जो गुट है G23, वो किसके खिलाफ बगावत कर रहा है? आपको क्या लगता है? Option A Sonia Gandhi, option B Rahul Gandhi, option C Priyanka Gandhi, option D तीनों के ही खिलाफ। आप एबीपी न्यूज के ट्विटर हैंडल @ABPNews पर जाकर अपना जवाब हमको दे सकते हैं। कार्यक्रम के आखिर में इस ट्विटर पोल के नतीजे भी आपको दिखाऊंगा। A B C D चार ऑप्शन है, किसमें से किसी एक को आपको वोट करना है। और आज Congress के इसी महासंकट पर बात करने के लिए हमारे साथ कुछ खास मेहमान जुड़ रहे हैं। राजस्थान सरकार में गहलोत सरकार के परिवहन मंत्री और Congress Party का रुख रखने के लिए वहां के नेता प्रताप सिंह खाचरियावास साहब मेरे साथ हैं। इनके अलावा Bjp के प्रवक्ता प्रेम शुक्ला जी मेरे साथ इस चर्चा में जुड़ रहे हैं। Congress के पूर्व प्रवक्ता संजय झा साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं और राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर Congress के एक और पूर्व नेता पंकज शर्मा जी भी इस चर्चा में हमारे साथ हिस्सा ले रहे हैं। लेकिन चर्चा शुरू कर रहे हैं इस गहन और महत्वपूर्ण विषय पर, उसके पहले आपको ये रिपोर्ट दिखाता हूं जिससे आप समझेंगे कि जिस नेहरू गांधी परिवार के सामने Congress के नेता यस मैन की मुद्रा में रहते थे, कैसे आज वो उसी परिवार से इस्तीफे की मांग करने से नहीं डर रहे हैं। खुल्लम खुल्ला इस्तीफा मांगा जा रहा है। देखिए मेरे सहयोगी आशीष कुमार सिंह की ये खास रिपोर्ट।
Today, that was tells me I must humbly decline this post.
हमें केवल आप पे विश्वास है, हमें किसी और पे विश्वास नहीं है। सच बात यह है।
साल 2004 में जब Sonia Gandhi ने अंतरात्मा की आवाज पर प्रधानमंत्री का पद संभालने से इनकार कर दिया था, तब ये वो नेता थे जो सोनिया से ऐसा न करने की विनती कर रहे थे। 18 साल बाद Congress का नेतृत्व वही है, चेहरे वही हैं, लेकिन अब उनके सुर बदले हुए हैं। अब तक जो विनती करते थे, अब मांग करने लगे।
अब हमें आग्रह नहीं करना चाहिए, हमें डिमांड करना चाहिए कि चेंजेस चाहिए पार्टी में, कि न केवल शीर्ष नेतृत्व लेकिन 90% लोग इस समय जो AICC में है, इनको भी बाहर का रास्ता दिखाना चाहिए।
ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि 8 साल से केंद्र की सत्ता से Congress दूर है। लोकसभा में महज 52 सीटों पर Congress सिमटी हुई है और कभी पूरे देश में राज करने वाली Congress आज सिर्फ 2 राज्यों में अपनी सरकार चला पा रही है। तो सवाल है कि इसके लिए जिम्मेदार कौन है? क्या Sonia Gandhi जो Congress की कामचलाऊ मुखिया हैं? क्या Rahul Gandhi जो अध्यक्ष हैं भी नहीं और पार्टी पर्दे के पीछे से चला रहे हैं? या फिर Priyanka Gandhi जिम्मेदार हैं जो भले ही यूपी Congress की अध्यक्ष न रही हों, लेकिन Congress चुनाव तो उनके नाम पर ही लड़ रही थी।
क्या आप चेहरा होंगी या आप मुखर तरीके से आगे होंगी? लेकिन आपने अभी तक कोई क्लियर कट जवाब दिया नहीं। आप हमेशा कहती हैं जब टाइम आएगा तो बताएंगे।
आपको किसी और का चेहरा दिख रहा है यूपी में Congress Party की तरफ से?
जी, लेकिन।
इन सवालों के बीच Congress बटी हुई है। G23 के नाम से बने असंतुष्टों के गुट ने बुधवार रात गुलाम नबी आजाद के घर बैठक की। उसमें मणिशंकर अय्यर, शशि थरूर से लेकर Shankarsinh Vaghela जैसे गांधी परिवार के करीबी नेता पहुंचे। इन सब का मानना था कि Congress में नेतृत्व परिवर्तन हो।
तीन चीजें पुरानी अच्छी, एक तो शराब पुराना अच्छी, दोस्ती पुरानी अच्छी, लीडर नेता पुराना अच्छा जिसको दुनिया का पता हो ये रास्ता कहाँ जाता है। चालू रेस में घोड़े बदले नहीं जाते, ये सेंटेंस अगर कोई Rahul Gandhi को बोल देता तो इनके दिमाग में भी आता बात सही है, नहीं बदल रहा है मेरे को, 6 महीने में क्या फर्क पड़ता था। मतलब इतने साल अगर निकम्मे थे तो 4 साल निकम्मे ही थे, समझ लीजिए।
अगर वाघेला के बयान को डिकोड करें तो असंतुष्ट खेमे की नाराजगी सबसे ज्यादा Rahul Gandhi से है और ऐसा इसलिए है कि Rahul Gandhi से संपर्क साधना कार्यकर्ता तो दूर नेताओं के लिए संभव नहीं होता। आज राहुल जैसे सलाहकारों से घिरे हैं, उसके कारण वो पार्टी के नेताओं और लोगों से कटते जा रहे हैं। राहुल के फैसले सही नहीं होते, जैसा कि पंजाब में कैप्टन को हटाकर हुआ, और संगठन खड़ा करने के लिए जो दमखम चाहिए वो दिख नहीं रहा। वाघेला की बातों को डिकोड करने के लिए आप उनके द्वारा दी गई अहमद पटेल की नजीर को समझिए।
एक किस्म के कंसल्टेंट, सलाहकार, ओपिनियन मेकर, इनका अभाव पूरे देश की Congress को भुगतना पड़ रहा है। सही आदमी, अहमद भाई का रिप्लेसमेंट में सही आदमी आकर अगर संभाल कर पार्टी को संभालते तो शायद ये कोई G23 या वो या ये ग्रुप या वो ग्रुप।
जानबूझकर ये इस तरीके की हवाबाजी करते हुए Congress Party की असलियत में कमजोर करने का प्रयास कर रहे हैं। आज ये गुब्बारा 23 बना रहे हैं, इनके पास कितना ताकत है, कितना दम है, सब जानते हैं।
तो नेहरू गांधी बनाम सामूहिक नेतृत्व का सवाल अब बड़ा होता जा रहा है, जिसमें नजरें इस बात पर हैं कि नेतृत्व परिवार का रहेगा या Congress में अब पावर का बंटवारा होगा। दिल्ली से संवाददाता जैनेन्द्र कुमार के साथ आशीष कुमार सिंह की रिपोर्ट।
हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं, मैं उनके साथ इसी चर्चा को खोल देता हूं कि आखिरकार Congress की इस गत की वजह क्या है। प्रेम शुक्ला जी, आप बाहरी आदमी हैं और इनफैक्ट ये तीनों लोग ऐसे हैं जो Congress Party से जुड़े रहे थे या जुड़े रहे हैं, लेकिन आप बाहर से हैं।
जी।
ये जब आप हालत देखते हैं Congress Party की तो आपको क्या लगता है क्यों हो रहा है ऐसा? क्या इतना कमजोर है Congress का नेतृत्व जो 10 साल तक अभी 4 से लेकर 14 तक देश पर शासन कर रही थी पार्टी?
देखिए, Congress या कोई भी पार्टी जब उसका सामान्य लोगों से संपर्क टूट जाता है, जब उसका सांगठनिक ढांचा एक वंश तंत्र के अतिरिक्त शेष नहीं बचता है, जब किसी पार्टी का कनेक्ट पूरी तरह से जनता के मुद्दों से कट जाता है, तो जो दुर्दशा होती है वो Congress की हो रही है। Congress के पिछले 70 वर्षों के इतिहास में कुछ कालांतर छोड़ दिया जाए तो अधिकांश समय नेहरू गांधी परिवार, नेहरू गांधी मायनो परिवार लगातार जो है उसको शिकंजे में रखने में कामयाब रहा है। और अब जो है नेहरू गांधी मायनो परिवार वोट दिलाने की स्थिति में शेष नहीं बचा है। एक समय था जब पंडित जवाहरलाल नेहरू के नाम पर वोट मिलता था, तो उनके निर्णय अच्छे हों बुरे हों उसके कारण संगठन के संचालन में किसी तरह का गतिरोध नहीं आता था। कालांतर में श्रीमती इंदिरा गांधी थी जिन्होंने 77 के बाद Congress को रिवाइव अपने पुत्र के साथ मिलकर किया। राजीव गांधी के कार्यकाल में वही संगठन क्रियान्वित रहा जो श्रीमती इंदिरा गांधी और श्री संजय गांधी ने बनाया था। श्रीमती Sonia Gandhi के आते आते वो लोग बुजुर्ग हो गए जो श्रीमान संजय गांधी के युवा तुर्कों के नाम से पार्टी में आए थे। अब उनका शिकंजा छूटने तक श्रीमान Rahul Gandhi जो टीम लेकर आए हैं, उस टीम का आम जनता से कनेक्ट नहीं है। और जिस तरह से आम जनता के मुद्दों पर लड़ाई विपक्ष के रूप में लड़नी चाहिए, सत्ता पक्ष के रूप में जो निर्णय लेना चाहिए, वो करने में Congress कामयाब नहीं हो पा रही है।
नहीं, पर Rahul Gandhi की जो सो कॉल्ड टीम थी प्रेम शुक्ला जी, वो तो अब Bjp का हिस्सा है।
उसी का परिणाम है कि जो तिलिस्म था गांधी मायनो परिवार का, वो समाप्त हो गया है।
सुष्मिता देव, ज्योतिरादित्य सिंधिया, जितिन प्रसाद, आरपीएन सिंह, ये जो Rahul Gandhi की टीम मानी जाती थी यंग कांग्रेसी 2009 वाले, ये तो सब अब Bjp के साथ हो गए या Congress को छोड़ चुके हैं।
इसलिए कि उनको Congress के नेतृत्व में विश्वास शेष बचा नहीं। सुष्मिता देव टीएमसी में चली गई। शेष जिन नेताओं का आपने नाम लिया वो भारतीय जनता पार्टी में आए और भारतीय जनता पार्टी की नीतियों और कार्यक्रमों को स्वीकार कर भारतीय जनता पार्टी में चूंकि उनको काम करने का अवसर है, ऐसे में हर कोई जो राजनीति में आता है वह सेवा करने का मादा प्राप्त करने के लिए वो सत्ता की राजनीति भी उसका ध्येय होती है।
ठीक है, प्रताप सिंह जी, मैं आपसे जवाब चाहूंगा।
अब ऐसे में जब वो जान रहे हैं कि श्रीमान Rahul गांधी अब विजय देने में कामयाब नहीं है, जो विजय भी आती है वो क्षेत्रीय क्षेत्रों के कारण आती है, इसलिए ऐसा होता
ये बात बहुत बहुत ही ज्यादा परेशान करने वाली है प्रताप सिंह जी, जी मैं आता हूं प्रेम शुक्ला जी, बारी बारी से। प्रताप सिंह जी, ये बात बहुत चिंता करने वाली है कि जो लोग सो कॉल्ड G23 बोले जा रहे हैं, जिन्होंने पहली बार चिट्ठी लिखी थी, उनमें से किसी ने भी अपने आप Congress नहीं छोड़ी। वो आज भी Congress में, एक्सेप्ट जितिन प्रसाद जो उसका चिट्ठी का हिस्सा थे, जो अब भाजपा में चले गए हैं। मैं ये जानना चाह रहा हूं, जो Rahul Gandhi की कोर टीम थी वो Congress को छोड़ गई, तो क्या ये जो नाराजगी है, मैं Congress आलाकमान और आपके जरिए पूछना चाहता हूं, ये Rahul Gandhi के नेतृत्व के खिलाफ है जिस ओर प्रेम शुक्ला भी इशारा कर रहे हैं?
देखिए, एक बात आप मानकर चलिए, हर पार्टी के सामने चुनौती का दौर आता है और चुनौती के दौर से घबराने की जरूरत नहीं है। जो चुनौती के दौर से घबराते हैं उन लोगों को आप ये मानकर चलिए राजनीति में नहीं आना चाहिए। एक रिजल्ट आया, अभी 5 राज्यों के चुनाव हुए और 5 राज्यों के चुनाव में Congress हार गई। 3 जगह हम उम्मीद कर रहे थे, गोवा में, उत्तराखंड में हमारे रिजल्ट अच्छे आएंगे, हम कम से कम, और पंजाब में हमारे अच्छे रिजल्ट, पंजाब में हमारी सरकार थी और हम हार गए। हारने का मतलब हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। आप क्या समझते हो, यही वही Congress है। भारतीय जनता पार्टी 2 सीटों पर सिमट गई थी, इन्हीं Sonia Gandhi जी के नेतृत्व में 2004 से लेकर 14 तक शासन किया। यह भी हमें समझना पड़ेगा। Sonia Gandhi जी ने आगे बढ़कर प्रधानमंत्री की कुर्सी छोड़ी और ऐसे व्यक्ति को प्रधानमंत्री बनाया जिसकी आर्थिक समझदारी को पूरी दुनिया सलाम करती है।
खाचरियावास साहब माफ करेगा, बीच में टोक रहा हूं, इसकी वजह यह है कि सुनिए मेरी बात, वो इसकी वजह यह है कि ये आवाज पार्टी के भीतर से आई है।
आज भी पूरा देश जानता है। राइट टू इंफॉर्मेशन।
ये आवाज प्रेम शुक्ला ने या नरेंद्र मोदी ने नहीं लगाई है। ये आवाज गुलाम नबी आजाद, आनंद शर्मा, कपिल सिब्बल, ऐसे तमाम दिग्गज हैं, जिसमें आप कल 5 और पूर्व मुख्यमंत्री जुड़ गए, उसमें वाघेला साहब पहुंच जाते हैं, वाघेला साहब का इंटरव्यू भी है, वो भी मैं दिखाऊंगा दर्शकों को। इसके अंदर प्रणीत कौर मैडम पहुंच जाती है, भट्टल मैडम पहुंच जाती है पंजाब से। तो ये जो ग्रुप है नाराजगियों का, ये बढ़ता जा रहा है और Rahul Gandhi के अपने लोग छोड़ते जा रहे हैं। तो ये आप अतीत में रहेंगे तो भविष्य का सामना कैसे कर पाएंगे?
एक बात आप मानकर चलिए, अतीत की कहां बात है, अभी तो भारतीय जनता पार्टी को 7 साल हुए हैं शासन में, ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है। इस देश में जिस Congress Party ने आजादी की लड़ाई लड़ी, ठीक है वो लड़ ली, अब की बार भी आप ये मान लीजिए right to information, right to food, right to work, ये जितने भी बड़े काम हुए वो सारे Congress Party ने किए। अब जब ये रिजल्ट आ गए, एक भी व्यक्ति खुलकर, जब CWC की मीटिंग हुई, Rahul Gandhi जी ने तो खुद ने इस्तीफा दिया और ये कहा कि किसी और को अध्यक्ष बना दो। आप मुझे ये बताइए, उस वक्त किसी भी व्यक्ति ने आगे बढ़कर अध्यक्ष का नाम तक नहीं सुझाया, तब Sonia Gandhi जी को अध्यक्ष बनाया गया, इन्हीं लोगों ने सबने मिलकर अध्यक्ष बनाया। आज नई नई बात करने का दौर नहीं है, जनता की आवाज बनकर, और जो Bjp ने धोखा किया है देश के साथ, 15 लाख दूंगा, अच्छे दिन लेकर आऊंगा, पेट्रोल डीजल सस्ता कर दूंगा, महंगाई और बेरोजगारी से देश लड़ रहा है।
तो इसका मतलब जो बात आप कह रहे हैं, मैं आगे बढ़ता हूं यहां से। पंकज शर्मा जी, क्योंकि आप Congress आलाकमान के साथ नजदीकी तौर पे काम कर चुके हैं, बहुत अच्छी बात की प्रताप सिंह जी ने।
इस वक्त देश की आवाज बनकर लड़ने का वक्त है।
2019 की हार की जिम्मेदारी अध्यक्ष के तौर पर Rahul Gandhi ने ली, Rahul Gandhi ने इस्तीफा दिया। उस वक्त पूरी की पूरी CWC को बदलने की बात चल रही थी, सबको इस्तीफे की उम्मीद की गई होगी गांधी परिवार के द्वारा कि हम पूरी पार्टी को रिहॉल कर देंगे, ओवरहॉलिंग कर देंगे। एक ने भी इस्तीफा नहीं दिया, उल्टा G23 बना लिया और वो अब रोज चिट्ठीबाजी कर रहा है, रोज मीडिया में सुर्खियां बटोर रहा है। मैं आपसे पूछता हूं पंकज शर्मा, राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर, क्या आज की तारीख में Congress आलाकमान को इस नाराज गुट से इसको पार्टी से बाहर नहीं कर देना चाहिए, एक्शन नहीं लेना चाहिए, या इनके साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहिए, इनके साथ मिल बैठ के बातें करनी चाहिए? रास्ता क्या है?
रास्ता ये है कि मिल बैठ कर बात होनी चाहिए। रास्ता ये है कि सबका सम्मान होना चाहिए। मैं व्यक्तिगत रूप से जानता हूं कि G23 के सदस्यों में से इक्का दुक्का की तो मैं बात नहीं करता, कोई भी न तो राहुल जी के नेतृत्व के खिलाफ है, न प्रियंका जी के नेतृत्व के खिलाफ है, न सोनिया जी के लीडरशिप के खिलाफ है। व्यक्तिगत तौर पर जो मेरी बातचीत इतने महीनों में बहुत से नेताओं से हुई है, देखिए दिक्कत क्या हुई जो मैं समझा हूँ, मेरा व्यक्तिगत ऑब्जर्वेशन ये है कि G23 तब बना जब राहुल जी के आसपास के कुछ लोगों द्वारा इनके साथ मिसहैंडलिंग हुई। ऐसा एक आभास हुआ कि राहुल जी से इनको मिलने का समय नहीं मिल रहा है, मुलाकात का समय मिलने में दिक्कत हुई।
ये आसपास के लोग कौन है पंकज जी, खुल के बता दीजिए ना।
अब वो कम्युनिकेशन गैप कहाँ रहा ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन
ये आसपास के लोगों के नाम पे कई लोगों की तस्वीरें चलती हैं, ये आसपास के लोग कौन हैं और क्यों इन पर Rahul Gandhi कार्रवाई नहीं कर रहे हैं?
अब देखिए, ये आपकी बात से मैं सहमत हूँ। आसपास के लोग कौन हैं ये सब जानते हैं, आप इतने वरिष्ठ मीडिया कर्मी हैं, आप भी जानते हैं, पार्टी में भी सब लोग जानते हैं और इस बारे में सुगबुगाहट भी होती है और खुलकर बात भी होती है। मैं मानता हूं कि राहुल जी को, यानी कि शिखर नेतृत्व को, अपने सहयोगियों का चयन बहुत सावधानी और सतर्कता से करना चाहिए, जो शायद पिछले कुछ वर्षों में नहीं हो पाया।
बढ़िया बात यार, बढ़िया बात।
ऐसे ऐसे सहयोगियों और उनका चयन हो गया कि जिसकी वजह से दिक्कत है। कोई Rahul Gandhi के स्तर पर, Priyanka Gandhi के स्तर पर, Sonia Gandhi जी के स्तर पर कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
तो हम बात वहीं पहुंच गए संजय झा जी, हम फिर वहीं पहुंच गए जब मैं Congress Party कवर किया करता था आज से 10, 12, 15 साल पहले।
दिक्कत है बीच वाले स्तर पर।
कहा जाता था कि गांधी परिवार एक कोटरी के आसपास उसके घूमती है, वो कोटरी तय करती है कि Sonia Gandhi किससे मिलेंगी, राजीव जी किससे मिलेंगे। क्या वो कोटरी ने अब घेर लिया है राहुल और प्रियंका को? उनकी अपनी अपनी कोटरी बन गई है। और मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूं संजय झा कि आपने बहुत नज़दीकी तक दोनों नेतृत्व के साथ काम किया, आपने हाल ही में आप अलग हुए और निष्पक्षता के तौर पर आप बात करते हैं, आपने किताब भी लिखी। मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं संजय, क्या अहमद पटेल का चले जाना as a political secretary to Congress president, वो एक नुकसानदायक बात है, या Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi के आसपास ऐसे लोग आ गए हैं जो पॉलिटिकल चेहरे नहीं हैं और वही लोग तय कर रहे हैं पार्टी का कैसे चलेगी कैसे नहीं चलेगी?
सुमित जी देखिए, सबसे पहले तो इस बात को स्वीकार करना पड़ेगा कि ये Congress Party के लिए ये अस्तित्व का एक संकट काल है और ये मैं समझता हूं कि एक आपातकाल का एक परिस्थिति है।
बिल्कुल।
देखिए, जब तक आप सच्चाई का सामना नहीं करेंगे तो आप समाधान कहाँ ढूंढेंगे इस समस्या का। सबसे पहले तो ये हम सब लोगों को कबूल करना पड़ेगा। दूसरी बड़ी बात, देखिए, हम लोग सब कहते हैं कि ये कॉकस की गलती है, Rahul Gandhi के अगल बगल में जो लोग भी हैं जिनका अपना ही कोई स्वार्थ है जिसके कारण वो नेतृत्व को गलत रास्ते पे ले जाते हैं। ये किस बात का ये संकेत है? यदि नेता खुद अपने ही, आप अपने बगल में चापलूसी चमचों के साथ रहिएगा तो यह आपके नेतृत्व पर प्रश्न उठता है ना। आज एक बात बताएं आपको सुमित जी, मैं समझता हूं कि नेतृत्व ऐसा होता है और वो भी ऐसी पार्टी का जिसमें
जी, जी, अब सिग्नल चला गया है संजय जी आपका, मैं कनेक्ट करने की दोबारा कोशिश करता हूं, लेकिन पंकज शर्मा मैं आपके पास दोबारा लौटता हूं और जब संजय जी आएंगे तो उनके पास बात करूंगा। आपने इस ओर इशारा किया पंकज शर्मा अपने ट्वीट में कि Congress Party का बंटवारा किया जा रहा है, सिंबल को फ्रीज करने की तैयारी चल रही है, सुगबुगाहट है, फुसफुसाहट है, ये आपको क्यों लगता है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के सारे शिखर नेता Congress मुक्त भारत की स्थापना के आंदोलन में लगे हुए हैं। उस आंदोलन में उनको कोई सफलता तो मिल नहीं पा रही है। अब तरीका क्या बचा? आप Congress ने कभी भी भारतीय जनता पार्टी को तोड़ने की कोशिश नहीं की जब भारतीय जनता पार्टी संकट में थी। मध्य प्रदेश में उमा भारती ने पार्टी तोड़ दी, झारखंड में मरांडी ने पार्टी तोड़ दी, कई जगह वहाँ कर्नाटक में पार्टी टूटी, लेकिन उसमें Congress की तो कोई भूमिका नहीं थी। लेकिन पिछले कुछ वर्षों में हम देख रहे हैं कि Congress मुक्त भारत की स्थापना की हवस में भारतीय जनता पार्टी किसी भी हद तक जाने को तैयार है और ये मेरी पक्की सूचना है। मैं ये नहीं कह रहा कि उस साजिश के तार ये G23 से जुड़े हुए हैं, लेकिन मेरी पक्की सूचना है कि बहुत से राज्यों में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का एक खास प्रकोष्ठ तैयारी कर रहा है कि किस तरह Congress के कुछ निर्वाचित लोगों को भीतर से बगावत करने के लिए उकसाया जा सकता है और आगे चलकर कहीं ये स्थिति आ जाए कि पार्टी विभाजन की कगार पर पहुंच जाए, जो कि होगा नहीं, जो कि होगा नहीं, तो
प्रेम शुक्ला जवाब दीजिए। संजय जी मैं आता हूं। प्रेम शुक्ला जवाब दीजिए, Congress मुक्त भारत में भीतरघात करा रहे हैं आप Congress के लोगों से।
निर्वाचन आयोग को
सुनते हैं प्रेम शुक्ला।
जी देखिए, एक बड़ी मशहूर कहावत, नाच न आए आंगन टेढ़ा। अब कमियां जो है वो Congress के नेतृत्व में है। Congress का नेतृत्व, जैसे स्वयं श्रीमान पंकज शर्मा जी ने बताया कि Congress का नेता कोटरी द्वारा घिरकर एक कोठरी में बंद है। अब जो कोठरी में स्वयं बंद है, G23 के नेताओं के साथ अभद्रतापूर्ण व्यवहार होने की आशंकाएं हमेशा बनी रहती हैं।
नहीं, मैंने कब कहा कि कोटरी में बंद है? मैंने कब कहा कि कोटरी में बंद है?
ऐसे संजय झा जी कहते हैं।
मैंने कब कहा कोटरी में बंद है?
शर्मा जी सुन लें, इतने व्यग्र होने की आवश्यकता नहीं है। कोटरी की बात संभवतः ये शब्द आप ही का है, और जब कोई कोटरी से घिर जाता है तो कोठरी में बंद ही पाया जाता है।
अरे प्रेम शुक्ला जी, आप नहीं, प्रेम शुक्ला जी, आप
मैं आपके शब्दों का मैं एग्जैक्टली ना लेकर मैं उसमें अपने भी शब्दावली जोड़ रहा हूं, और मुझे लगता है विमर्श में इतनी स्वतंत्रता तो होनी चाहिए।
प्रेम शुक्ला जी अभी अभी आप भारतीय जनता पार्टी में आए हैं, कुछ महीने कुछ साल हुए हैं, आपको कुछ पता ही नहीं है, आपको कुछ पता ही नहीं है।
अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के पक्षधरों को एक शब्द पर इतनी आपत्ति हो जाती है।
आप नहीं, स्वतंत्रता पूरी है, लेकिन आप मेरे मुंह में शब्द क्यों डालेंगे? मेरे मुंह में शब्द क्यों डाल रहे हैं? मैंने कब कहा कि कोटरी से घिरा हुआ है Congress का नेतृत्व?
मैं आपके मुंह में नहीं डाल रहा हूं, मैं बता रहा हूं कोठरी मेरा शब्द है और कोटरी आपका शब्द है, निश्चिंत रहें।
मैंने कहा
कोटरी आपका शब्द है और कोठरी मेरा शब्द है, लेकिन कोटरी तो आपका शब्द है ना। कोटरी से घिरे हुए आप कह रहे हैं, मान रहे हैं ना, तो वो कोटरी क्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक है?
नहीं, कोटरी तो मेरा शब्द है ही नहीं, मैंने तो कोटरी शब्द का इस्तेमाल ही नहीं किया, मैंने तो कोटरी शब्द का इस्तेमाल ही नहीं किया, मैंने तो कहा ही नहीं, मैंने तो कहा ही नहीं,
सलाहकार बोला पंकज शर्मा ने कि सलाहकार जो आसपास है वो ठीक नहीं है।
चलिए ठीक है, अब उसमें
पंकज जी ने सलाहकार की ओर इशारा किया था। कोटरी तो प्रचलित शब्द है Congress आलाकमान के लिए,
मैंने कहा कि उनको, मैंने
चलिए सलाहकार है वो।
आज से नहीं कई दशकों से इस्तेमाल हो रहा है।
अब उसको संजय झा जी ने कोटरी कह दिया जी, ठीक है, ठीक है।
मैंने कहा कि राहुल जी को अपने सहयोगियों को चुनने में ज्यादा सावधानी और सतर्कता
इतनी इनकी ये कोटरी की जगह सलाहकार कह रहे थे।
संजय झा, ठीक है, संजय झा, एक कमेंट में आपका जरूर चाहूंगा,
से काम लेना चाहिए।
अच्छा, वो उन सहयोगियों को कोटरी कहने पर आपको आपत्ति है।
ये कौन लोग हैं जो Rahul Gandhi जिनसे घिरे हुए हैं और जो गलत हैं, जिनकी ओर बार बार इशारा किया जा रहा है? आप तो खुल के बोल सकते हैं।
सुमित जी, मैं आपको पूरे जिम्मेदारी के साथ ये कहना चाहूंगा कि आज यदि Congress Party का जो हार जो हुआ है, मैं जवाब दे रहा हूं आपके प्रश्न का, मैं जवाब देता हूं, लेकिन Congress Party में हमारा चरित्र इतना कमजोर हो चुका है कि हम 2 लोकसभा चुनाव हारे हैं, हम हर राज्य चुनाव लगातार हार रहे हैं, हमारे राजनेता Bjp, टीएमसी आप जा रहे हैं और हम समझते हैं कि नेतृत्व का कोई जिम्मेदारी नहीं है। अरे भैया, आज यदि क्रिकेट टीम होता तो कप्तान 6 बार बदल दिया गया होता। आज यदि अमेरिका या ब्रिटेन का कोई भी यदि प्रजातंत्र होता तो वहां लीडर को, मैं तो समझता हूं कि 10 साल पहले लोग कहते हैं कि आप कहीं और बैठ जाइए, और इसमें किसी का अपमान नहीं होता है। मुझे जो दुख हो रहा है कि इस वक्त Rahul Gandhi जी को, और मैं Rahul Gandhi जी को निजी तरीके से जानता हूं, वो उनके कारण ही मैं Congress में आया, लेकिन मैं समझता हूं कि देश Congress Party किसी व्यक्ति से ज्यादा बड़ा है। और मैं समझता हूं कि आज यदि Rahul Gandhi जी खुलेआम कहें, सार्वजनिक तरीके से सच्चाई का सामना करते हुए कहें कि मैं अगला अध्यक्ष नहीं बनूंगा, मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, जैसे उन्होंने 2019 में कहा था, तो ये जो सारी समस्याएं हैं ये सब खत्म हो जाएगा।
नहीं, क्यों ये राहुल जी कहें?
ये आप अभी डी फैक्टो Congress के जो अध्यक्ष बने हुए हैं के कारण,
2019 की हार के बाद राहुल जी ने तो अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। ऐसी नैतिकता क्या किसी और ने दिखाई? Congress कार्य समिति के एक भी सदस्य ने इस्तीफा नहीं दिया। आज भी Congress कार्य समिति की बैठक शुरू होते ही सोनिया जी ने कहा कि मैं इस्तीफा दे देती हूं, ये 5 राज्यों की हार को लेकर।
लेकिन क्या मैं आपको पूछ सकता हूँ एक बात है आपसे,
प्रियंका जी इस्तीफा दे देती हैं, लेकिन किसी भी राज्य के प्रभारी ने अपने इस्तीफे की पेशकश नहीं की।
मैं जवाब दूं आपको?
4 दिन तक कोई प्रदेश अध्यक्ष खुद अपना इस्तीफा नहीं किसी ने दिया, इतनी नैतिकता नहीं थी।
मैं
आखिरकार इस्तीफा मांगना पड़ा। कहां की बात कर रहे हैं?
आपको जवाब देना चाहूंगा
नेतृत्व तो हमेशा जो है हार की जिम्मेदारी लेकर
सुमित जी, क्या मैं जवाब दूं?
ठीक बात कर रहे हैं पंकज जी।
इस्तीफा देने को तैयार रहा है।
पंकज जी, संजय साहब जवाब देना चाह रहे हैं। संजय जी बोलिए।
पंकज जी, यदि मैं Rahul Gandhi होता तो 2019 में जब इस्तीफा दिया तो उसके बाद मैं पीछे से मैं Congress Party को नहीं चलाता। और यदि मैं Rahul Gandhi होता तो 2019 में जब मैंने कहा कि मैं वापस नहीं आऊंगा और गांधी परिवार को कोई आदमी अध्यक्ष नहीं होगा, तो मैं उसका पालन करता। वो क्यों नहीं हो रहा है? जहां तक आप कह रहे हैं कि Sonia Gandhi जी ने इस्तीफा दिया, यदि इस्तीफा दिया तो उसको मंजूर भी तो करवाइए ना। क्या उसमें क्या मुश्किलात है? आप हट जाइए, बोलिए कि चाहे CWC कुछ भी बोले मैं जा रही हूँ। ये देखिए, सच्चाई का सामना करना पड़ेगा पंकज जी। आप, मैं जानता हूं जमीनी स्तर पर आप कितने लड़ते हैं, मैं समझता हूं कि खून पसीना मेहनत जो Congress पार्टी का कार्यकर्ता लगाता है,
देखिए, वही जैसे राहुल गांधी जी को भगाया वैसे Sonia Gandhi जी को भगा दें और नेतृत्व का जो शिखर पर एक शून्य बना रहे।
का इज्जत किया जाए। अरे बदलाव तो लाना ही पड़ेगा, परिवर्तन नहीं होगा तो Congress Party खत्म हो जाएगा। देखिए, भाजपा के साथ टक्कर करना है, अंदर में ऐसे लड़ने से कुछ नहीं होगा। और बदलाव नहीं करेंगे तो मैं, आप भारत की जनता कह रही है
नहीं, ये कम से कम गनीमत है कि इस बार लड़ाई ओपन में हो रही है, खुल के
हाँ
Congress पार्टी इतिहास में बन
हो रही है।
जी,
जाएगी।
कम से कम 3 डिबेट तो मैं कर चुका हूं नतीजे आने के बाद से। संजय झा, आप बताने वाले थे उन लोगों के नाम जो सलाहकार हैं,
तो भाजपा के साथ
और ये अच्छी बात।
वो नाम कौन है? ये वो राजनीतिक लोग हैं या नॉन राजनीतिक लोग हैं?
<laughs> देखिए
कौन लोग हैं जिनको देख के सब परेशान हैं?
ये देखिए, ये ज्यादा करके लोग नॉन राजनीतिक हैं। ये जो है इनके घमंड, इनके अहंकार के कारण G20 तो छोड़िए, आप पूछिए ना पंकज जी से कि कब उनको पिछली बार मुलाकात हुआ था Rahul Gandhi जी से।
आप जब संजय झा साहब, जब आप Congress में आए थे, आप कितने बड़े राजनीतिक थे?
मैं एक बहुत नामी एक राष्ट्रीय, एक सुनिए ना, अरे सुनिए, अरे सुनिए ना मेरी बात एक मिनट।
आप भी उन्हीं गैर राजनीतिक लोगों में रहे हैं जिनको Congress पार्टी ने बहुत कुछ दिया, बड़ी बड़ी भूमिकाओं में आप रहे।
एक राष्ट्रीय, तो सुनिए एक मिनट सुनिए ना।
आप कैसे नाम बताएंगे? आप तो उन लोगों के साथ रहे हैं।
देखिए, कोई आभारी नहीं होता।
अच्छा सुनिए, मेरी बात सुनिए सुमित जी, आपने पूछा कौन, एक बहुत राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, एक महिला हैं, उन्होंने कहा कि 5 साल तक मैंने कोशिश किया Rahul Gandhi से मिलने का, लेकिन उनके जो सहयोगी, जो भी आपने कहा कि उनके जो भी क्लोज सर्कल के लोग हैं, उन्होंने कहा कि आप उनसे नहीं मिल सकते हैं, कोई बहाना ये बहाना देके।
जी
आप समझ सकते हैं इस बात को? जो पार्टी के लिए हर रोज आके लड़ती हैं, उनको अध्यक्ष से या डिफैक्टो Congress प्रेसिडेंट से मुलाकात ही नहीं होता है। अब ये हाल है आपका। और मैं बता रहा हूं आपको, मैंने अपनी किताब में लिखा है, मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट, एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक प्रेजेंटेशन लेके मैं, सुनिए ना,
तो आप तो हर पांचवें दिन मिलते थे, आप तो हर पांचवें दिन मिलते थे राहुल जी से, तो आपने कभी राहुल जी से कहा कि
सुनिए ना मेरी बात,
जी,
ऐसा ऐसा कहा जा रहा है, आप क्यों 5 साल नहीं मिल रहे हैं किसी से?
ये जो मंथन है, पंकज जी, संजय जी, सॉरी मैं इंटरवीन कर रहा हूं बीच में आप दोनों के, ये वाकई में Congress के लिए बहुत चिंता की बात है और I hope कि Congress की लीडरशिप इसको देख रही होगी और समझ रही होगी और कोई एक्शन लेना चाहेगी।
मेरी देखिए देखिए देखिए, मैं व्यक्तिगत कोई आरोप
मुझे नहीं पता कि क्या होगा, क्या उनके मन में चल रहा है, वो तो हम लोग तो एक्सेस है ही नहीं हमारे पास, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है कि जो मंथन चल रहा है उसका एक रिजल्ट ज़रूर निकले, वरना अगर रिजल्ट नहीं निकलेगा तो 2024 दूर नहीं है, महज 24 महीने रह गए हैं, तैयारी शुरू हो चुकी है। और ऐसे में प्रताप सिंह खाचरियावास जैसे नेता जो चुनाव लड़ने जाते हैं, जिनका चुनाव 24 महीने के पहले है, करीब करीब 18 महीने के बाद है, उनको क्या मुंह दिखाना होगा, कैसे जनता के बीच जाएंगे, मैं केवल हमदर्दी जता सकता हूं खाचरियावास साहब जैसे तमाम नेताओं से। शुक्रिया दोस्तों आप तमाम लोगों का इस डिबेट को देखने के लिए, क्योंकि Congress Party पर यह बहस लंबी चलने वाली है। एक हार पर हार और दूसरा पार्टी में गुटबाजी और हाहाकार। G23 का संतुष्ट खेमा नेतृत्व को लगातार झकझोर रहा है, कहीं खुलकर तो कहीं इशारों में गांधी नेहरू परिवार पर हमला बोला जा रहा है। आज का सवाल हमारा इसी से जुड़ा हुआ है कि Congress का गुट G23 किसके खिलाफ बगावत कर रहा है? आपको क्या लगता है? Option A Sonia Gandhi, option B Rahul Gandhi, option C Priyanka Gandhi या ऑप्शन डी तीनों के ही खिलाफ। आप एबीपी न्यूज के ट्विटर हैंडल @ABPNews पर जाकर अपना जवाब दे सकते हैं। आपकी राय हम कार्यक्रम के आखिर में जरूर दिखाएंगे कि किसको कितने परसेंटेज वोट मिले। और इसी मुद्दे पर बात करने के लिए इस वक्त मेरे साथ अब मौजूद हैं गुजरात Congress के दिग्गज नेता पूर्व मुख्यमंत्री Shankarsinh Vaghela साहब, जो कि बापू के नाम से भी अपने क्लोज सर्कल में जाने जाते हैं। बापू, आप कल रात तक गुलाम नबी आज़ाद साहब के घर दिल्ली पधारे थे, असंतुष्ट खेमे की बैठक का आप हिस्सा बने। आप हालांकि G23 का हिस्सा तो नहीं थे, पर कल की डिनर मीटिंग में आप शामिल थे। अब जो ये बगावत का सुर उठ रहा है G23 की तरफ से, मैं आप ही से पूछता हूं, ये किसके खिलाफ है? सोनिया जी के, राहुल जी के या प्रियंका जी के?
ये जो आपने ABCD जो कहा, इसमें एक भी इसमें लागू नहीं होता है। किसी के खिलाफ कोई नहीं है। अगर खिलाफ है तो सिस्टम से खिलाफ है। हर पार्टी में ह्यूमन टच होती है और इस हिसाब से जब भी किसी को कोई सुधरने वाला नहीं होता है तो नेचुरली ये कहते हैं आज सुधिए कल सुधिए, ये बातें हैं वो बातें हैं, लेकिन वो पर्सनल नहीं होता है। न मैडम सोनिया जी के खिलाफ, न राहुल जी के खिलाफ, न प्रियंका के खिलाफ, किसी के खिलाफ कोई नहीं है, सिस्टम से खिलाफ है। और सिस्टम से खिलाफ इसलिए है कि जब रिजल्ट नहीं आता है पॉलिटिकल पार्टी में तो नेचुरली जीतने वाले के भागीदार सब और हारने वाले का न कोई। यही चीज़ यहाँ भी लागू होती है। जीतने वाले बोलेंगे तो हमारे हिसाब से जीते, हार आती है तो कोई नहीं मानेगा कि मेरे हिसाब से आप हारे।
Priyanka Gandhi ने जिम्मेदारी अपने कंधों पे ली उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य की, जहां पर Congress Party बीते 30-35 सालों से बहुत बुरी स्थिति में है।
जी जी
वो खुद Priyanka Gandhi जाती हैं, चुनाव लड़ती हैं और कहती हैं कि मेरा चेहरा है ना, अपने आप को खुद प्रोजेक्ट करती हैं। तो क्या ये Priyanka Gandhi का खुद लड़ना नुकसानदायक साबित हुआ या उनको गलत सलाह दी गई, और किसने दी होगी ये सलाह?
ठीक है, सलाह किसने दिया वो तो पता नहीं है, लेकिन प्रियंका जी का जो प्लांट करना है, लीडरशिप प्लांट करने की एक आर्ट होती है। लीडर जहां जीतने वाली बात होती है तो वहां लीडर को भाषण के लिए भेजा जाता है और क्रेडिट जो है प्लस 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 वाली वो लीडर के खाते में जमा करनी पड़ती है। प्रियंका जी के बारे में I know हर कि वो अमेठी और रायबरेली में पूरा जिम्मेदारी लेकर घूमती थी, सबको मिलती थी। विथ इंदिरा जी का चेहरा लोगों को इसमें नजर आता था, विथ स्माइलिंग फेस, कभी गुस्सा नहीं करना। लेकिन पूरी यूपी की जनरल सेक्रेटरी बनाकर यूपी में प्लांट करना, वो जो सलाह दिया जिसने भी दिया है वो गलत किया है। जिस स्टेट में से कुछ निकलना नहीं है वो रेडीमेड होमवर्क करके फिर इनको जिम्मेदारी देनी चाहिए जहां कुछ विक्ट्री होती है, विजय होता है तो।
2019 में जब Rahul Gandhi चुनाव हारते हैं अमेठी से, Rahul Gandhi जिम्मेदारी अपने कंधों पे लेते हैं पार्टी अध्यक्ष के नाते और इस्तीफा देते हैं।
जी। हम्म हम्म
उनके पीछे CWC के इन्हीं तमाम दिग्गजों ने, जो आज G23 बने बैठे हैं, एक ने भी इस्तीफा नहीं दिया।
हम्म हम्म हम्म
चाहे आजाद साहब रहे हों, चाहे आनंद शर्मा जी रहे हों, एक ने भी नहीं कहा कि नहीं पूरी पार्टी को रिवैम्प करने का वक्त आ गया है।
हम्म हम्म
आपको लगता नहीं कि सारी जिम्मेदारी गांधी परिवार पर डाल देना भी जाती है राहुल और प्रियंका के साथ?
देखिए, नहीं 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 नहीं, ये नहीं नहीं, ये सिस्टम गलत है। हार जीत होती रहती है, किसी को रिजाइन नहीं करना चाहिए, न रेजिग्नेशन किसी का लेना चाहिए। रिस्पॉन्सिबल है तो पार्टी की ब्रांड रिस्पॉन्सिबल है, उसका प्रेसिडेंट या वर्कर या ये टीम वो नहीं होती है।
जी,
तो पार्टी की ब्रांड जो बनानी है ना, इसमें सब मिलकर ब्रांड बनती है। इसमें हार गए तो रिजाइन करना ठीक नहीं, हार गए हार गए, इसमें क्या है जी।
आप ये कह रहे हैं कि पार्टी का ब्रांड बनाना चाहिए, तो क्या ब्रांड राहुल ब्रांड मोदी के आगे पिट गया है?
नहीं, ऐसा नहीं। देखिए, वो तो वो जो मार्केटिंग में ब्रांड में Rahul Gandhi जी को जो इन्होंने पप्पू बना दिया, वो तो ऑपोजिट पार्टी तो करती रहेगी, लेकिन हमको उसके पीछे नहीं भागना चाहिए। हमको उसके सामने हमारी ब्रांड, जब Rahul Gandhi जी पार्टी के जब एक्टिंग प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट बने थे, तब मैंने कहा था उस मीटिंग में कि अब Rahul Gandhi आने वाले दिनों में अलग Rahul Gandhi होंगे। इनके लिए जो भी मार्केटिंग करना चाहिए, अच्छी इंटरनेशनल एजेंसी बुलाकर मार्केटिंग के पीछे लगाना चाहिए। What you mean by Rahul Gandhi, ये मार्केटिंग में पार्टी की कमी आई और जो Bjp के उसमें चला उसके उसमें हिस्सेदार हो गए सब, क्या यही है? ये नहीं होता है। Rahul Gandhi is not Pappu, is a very young guy, energetic और very very with full confidence, physically mentally fit है।
लेकिन वघेला साहब, संदीप
इनको बदनाम करने से Bjp को फायदा होता है, लेकिन पूरे हाँ जी जी
दीक्षित ने हमको इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा ये बात कि अब इन तीनों के हटने का वक्त आ गया है, यानी राहुल जी, प्रियंका जी और सोनिया जी, हम ये मांग करते हैं कि तीनों हटें।
जी नहीं,
क्या मैं आपसे पूछता हूं, अगर गांधी परिवार के लोग हट जाएंगे तो क्या Congress Party खड़ी हो सकती है?
देखिए एक जी जी
ईमानदारी से बताइए।
नहीं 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 नहीं, देखिए, मैं एक सीनियर आदमी, बहुत सीनियर, जो गांधी परिवार से बहुत नज़दीक है और मैं भी काफ़ी नज़दीक हूँ। इन्होंने एक वाक्य बताया कि गांधी परिवार के साथ भी चला नहीं जा सकता और गांधी परिवार के बिना भी चला नहीं जा सकता। यानी कि जो विरोध करते हैं गांधी फैमिली का, वो तो वो विरोध करते हैं, लेकिन बिना गांधी फैमिली Congress चल नहीं सकती। यानी कि गांधी के साथ और गांधी के बिना, तो ये बात है ना, गांधी फैमिली के बिना आज Congress Party चल नहीं सकती। ऐसी कोई हस्ती नहीं है Congress में जिनको कोई लीडर मान ले, यानी कि कोई भी कॉम्प्रोमाइज हो, सब सरेंडर हो।
बस
सीनियर लोग भी सोनिया जी को सरेंडर होते थे, सोनिया जी की बात मानते थे। एक मर्यादा लिमिट होती है, वो लिमिट वाली गांधी ब्रांड है।
तो आप ये कह रहे हैं वाघेला साहब कि एक भी ऐसा नेता नहीं है, चाहे G23 हो चाहे पूरे देश में, जो गांधी परिवार के बाहर हो और पार्टी को चला सके, एक भी ऐसा नेता नहीं है।
जी देखिए, वो है नहीं, अब नहीं है तो क्या करें? न्यू कोर्स में कोई खड़ा हो तो अलग बात है। देखिए, इसके लिए सर्वस्वीकृति होनी चाहिए, व्यक्ति की पर्सनालिटी ऐसी होनी चाहिए कि जिनको कोई माने, और गांधी फैमिली को ये प्रयोग करना चाहिए कि हम आपके ऊपर भरोसा करते
तो सर्व स्वीकृति नहीं होगी गुलाम नबी आजाद के नाम पे, आनंद शर्मा के नाम पे, कपिल सिब्बल के नाम पे, मणिशंकर अय्यर के नाम पे, जो भी लोग थे कल,
नहीं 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 वो नहीं नहीं G23 को भूल जाइए आप, एंटनी साहब का या चिदम्बरम का या किसी के कोई स्वीकृति नहीं बनेगी ना, ये प्रॉब्लम है ना, क्या करें। Therefore Gandhi brand is must.
ये प्रॉब्लम आप मान रहे हैं। क्या कल की बैठक में हुआ वघेला साहब कि पार्टी टूट सकती है, G23 अलग हो सकता है और गांधी परिवार के लॉयलिस्ट अलग हो सकते हैं, क्या ऐसा खतरा भी था?
जी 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 नहीं, बिल्कुल नहीं नहीं, देखिए G23 वालों ने कहा कि हम Congress में है, मैडम गांधी के प्रति हमको भरोसा है, लेकिन जिस हिसाब से पंजाब में हुआ, बाकी जो हुआ, यंग लोग चढ़कर छोड़कर पार्टी को चले गए, उसके बारे में सोचिए पार्टी क्यों हारती है। इनको पार्टी में डिवीजन करने में रस नहीं है, पार्टी के डायलॉग में रस है। और पार्टी डायलॉग में रस तो जिसके ऊपर कोई कंप्लेन होती है इनको बुलाकर बात करनी चाहिए कि बिल्कुल बच्चों पर ऐसा नहीं है।
तो मैडम गांधी पे भरोसा है, उनके बच्चों पे नहीं है।
जो राहुल जी प्रेसिडेंट रहे या फर्ज कीजिए पंजाब में जाकर सीएम डिक्लेयर कर दिया, अब कोई पोजीशन तो है ही नहीं खुद की डिक्लेयर करने की, तो ये कंसल्टेशन से सब होता है। अगर चार लोगों को बुलाकर चाय के टेबल पर बैठकर पूछिए, बोलिए पंजाब में क्या करना है, तो अच्छा रहता ना। और सीनियर लोगों की इमेज या एडवाइस काम में आती है। सब अपने लिए पार्टी में नहीं होते, पार्टी के लिए, वैल्यूज के लिए पार्टी में होते हैं। जी
एक आखिरी सवाल वघेला साहब, Congress का बंटवारा अतीत में कई बार हुआ है, कभी कभी अर्जुन सिंह गए, उसके पहले भी बंटवारा हुआ, एक बार 3-4 बार बंटवारा हो चुका है।
जी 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 जी
मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि क्या उस मुहाने पर पार्टी खड़ी है कि Congress के एक नेता ने एक बात कही है अपने आर्टिकल में, अपने ट्वीट में, कि Bjp का ये रणनीति चल रही है कि Congress को बांट दिया जाए, पंजे का निशान ले लिया जाए।
हम्म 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 नहीं हम्म। <laughs> देखिए, Bjp की दुनिया अलग है, इनका मालिक आरएसएस है और आरएसएस का पूरा कंट्रोल, मतलब वो लोग आइडियोलॉजिकल हिसाब से चलते हैं। Congress में जो हुआ इंडिकेट सिंडिकेट, आप याद करिए इंदिरा जी ने गिरी साहब को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया में जिताए थे और उसके बाद इंदिरा जी इंडिकेट सिंडिकेट में 69 71 में बांग्लादेश अलग करके पूरे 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 देश में Congress का एक इफेक्ट, और उसके बाद इंदिरा जी वाली Congress रियल Congress बन गई।
जी,
तो वो जो Congress बंटवारा करने के बाद Congress देश के हित में ज़रूरी है, ज़रूरी है, ज़रूरी है। Congress छोटी हो कम हो हारती है, वो उसका एनालिसिस करके क्या करना चाहिए देश को बचाने के लिए। तो Congress बहुत बड़ी ब्रांड है। Congress की आइडियोलॉजी, Congress के लोग, Congress का सेक्युलरिज्म देश को टूटते हुए बचाएगा। इसलिए Congress नॉर्थ ईस्ट में जरूरी है, Congress साउथ में जरूरी है, Congress वेस्ट में भी जरूरी है।
तो Congress का आप आरएसएस में रह चुके हैं, आप Bjp में रह चुके हैं, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं।
और गांधी फैमिली भी उतनी जरूरी है जिनकी लाइफ है। सोनिया जी
आप नरेंद्र भाई मोदी को बहुत अच्छे से जानते हैं, अमित शाह जी को अच्छे से जानते हैं, क्या ये कोशिश हो सकती है कि Congress का बंटवारा हो और सिंबल ले लिया जाए 2024 के चुनाव के पहले?
बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल, हाँ कि
इस बात में कितना दम दिखता है आपको?
नहीं नहीं, देखिए Congress का मैं 100% कहता हूं कि Congress का बंटवारा नहीं होगा, नहीं होगा।
क्या सोनिया जी मिलेंगी G23 के इन बागी लोगों से?
नहीं नहीं नहीं, देखिए that is madam Gandhi to decide. ये जिम्मेदारी सीनियर लोगों को लेनी चाहिए। ये G23 वाले मिलने के लिए बुलाएंगे तो जाएंगे, कोई बुलाए तो सही। बताइए।
कौन ज्यादा डेमोक्रेटिक है पार्टी में, सोनिया जी या राहुल जी?
जी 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 जी
लोकतांत्रिक सोच किसकी ज्यादा है?
<laughs> देखिए, पूरी परिवार की सोच डेमोक्रेटिक है। सोनिया जी खुद चिंता करती है और Rahul ji is a very open man, very open man, do whatever you like.
जी।
कभी बॉसिज्म नहीं करते आदमी, कभी बॉसिज्म नहीं किया, हाँ बिल्कुल नहीं किया। मतलब डेमोक्रेसी तो गांधी परिवार के ब्लड में है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और सामने कोई डेमोक्रेसी है नहीं। इसलिए आप डेमोक्रेसी के बारे में जो सोचते समझते हैं वो सब मिलकर Congress को मजबूत बनाना चाहिए और मैडम गांधी को एक लीडरशिप लेकर सबको विथ डिस्टेंस चाय के कप के लिए बुलाकर सबकी बात सुननी चाहिए।
ठीक जी
आधा आधा गुस्सा निकल जाएगा, बुलाने का नौबत आएगी तब आधा आदमी ढीला हो जाएगा, नरम हो जाएगा। मैडम ने बुलाया, बताइए क्या बात है, बहुत बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
ये कौन करे? I am not adviser, I am not political secretary.
चलिए, Shankarsinh Vaghela साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद वक्त निकालने के लिए।
Ahmed भाई करते थे जी। Thank you, thank you.
मैंने आपसे पूछा था कि Congress का गुट G23 किसके खिलाफ बगावत कर रहा है? A Sonia Gandhi, B Rahul Gandhi, C Priyanka Gandhi या डी तीनों के खिलाफ। एबीपी न्यूज के ट्विटर हैंडल @ABPNews पर जाकर आप लोगों ने जो जवाब दिए हैं उसमें सबसे ज्यादा 74% दर्शकों को ऐसा लगता है कि ये बगावत तीनों के खिलाफ चल रही है, यानी कि पूरे के पूरे परिवार के खिलाफ। दूसरे नंबर पर 15% वोट मिले हैं Rahul Gandhi के लिए, यानी Rahul Gandhi के खिलाफ ये बगावत है। तीसरे नंबर पर Sonia Gandhi का नाम है, 10% लोगों ने ऐसा कहा है और 1% वोट मिले हैं Priyanka Gandhi को। यानी अगर क्रम से पढ़ा जाए तो सबसे सुरक्षित Sonia Gandhi मानी जा रही है। इस G23 की बगावत जो है वो पूरे परिवार के खिलाफ है और अगर किसी के खिलाफ नहीं है तो वो Priyanka Gandhi है। यानी साफ इशारा है, दर्शकों को भी समझ में आ रहा है, Congress Party को पढ़ने वाले जानने वाले लोगों को भी समझ में आ रहा है कि G23 क्या बोल रहा है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।